हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूँ। आज हम फिजिक्स का चैप्टर पढ़ेंगे और फिजिक्स के ऑब्जेक्टिव डिस्कस करेंगे। हमारा चैप्टर है विकिरण और द्रव्य की द्वैती प्रकृति, radiation and dual nature of matter. Mature लिखा है, मैटर है वो। पहला क्वेश्चन लेते हैं हम, सही विकल्प चुनकर लिखिए, चूज द करेक्ट ऑप्शन। ये जो चैप्टर है, पहली बात ही फोर मार्क्स का ऑब्जेक्टिव चैप्टर है, तो इसमें पूरे ऑब्जेक्टिव आएँगे और काफ़ी लंबा चौड़ा हम डिस्कस करेंगे और आसानी से क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है, तो इलेक्ट्रॉन पर आवेश हम जानते हैं माइनस होता है और एक दशमलव छः गुणी दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम होता है। तो ऋण एक दशमलव छः, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। याद रखने वाला क्वेश्चन है। विभवांतर 10 वोल्ट से त्वरित इलेक्ट्रॉन द्वारा अर्जित ऊर्जा कितनी होती है? तो इलेक्ट्रॉन द्वारा अर्जित ऊर्जा का फार्मूला होता है kinetic energy is equal to electron into V. V क्या है? वोल्टेज है। अब बोला है 10 वोल्ट से 10 वोल्ट से विभवांतरित करना है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा 10, और ये वोल्ट में आएगा तो हमको मिल जाएगा 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, क्योंकि ई का मान कितना हो जाएगा एक, तो वन इंटू टेन, तो टेन इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा होगी अगर वो <clears throat> इलेक्ट्रॉन 10 volt 10 volt potential difference से क्या है, एक्सेलरेट है, तो 10 वोल्ट आएगा इसका राइट आंसर। इलेक्ट्रॉन की खोज, डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन, आप जानते हैं डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन के लिए फेमस है सर जे जे थॉम्सन। तो जे जे थॉम्सन जो है उन्होंने की है discovery of electron, J J Thomson, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है अगर ऊर्जा ई के फोटान का संवेग होता है, तो ऊर्जा ई है तो उसके फोटान का संवेग कितना होता है? तो P जो है वो पूछा है, तो P into C is equal to E होता है, और अगर P पूछा है तो P is equal to E by C होगा। तो राइट आंसर जो है P is equal to E by C होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है विभवांतर 150 वोल्ट पर त्वरित इलेक्ट्रॉन से संबंधित डी ब्रॉगली तरंगदैर्ध्य। डी ब्रॉगली तरंगदैर्ध्य वेवलेंथ की बात करें, डी <clears throat> de Broglie wavelength, तो उसका ये फार्मूला होता है 150 डिवाइड बाय वी, और ये आएगी वेवलेंथ एंगस्ट्रॉम में। ये सॉल्व करके ये फार्मूला बनता है। तो आपको बोला है कि पोटेंशियल डिफरेंस कितना है 150, तो 150 बाय 150 यहाँ पर आ जाएगा 1 एंगस्ट्रॉम। तो अगर आप किसी इलेक्ट्रॉन को कितने से? 150 वोल्ट से एक्सलेट करते हैं तो आपका जो वेवलेंथ रिलेटेड होगी वो कितनी होगी? 1 एंगस्ट्रॉम। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। एक कण का द्रव्यमान एम है और वेग वी है, तो एक मास जो है पार्टिकल का एम है और वेलोसिटी v है, तो डी ब्रॉगली वेवलेंथ क्या होगी? डी ब्रॉगली वेवलेंथ का फार्मूला होता है lambda is equal to H by P और पी इज इक्वल टू होता है एम इंटू वी. तो ये फार्मूला आपको मिलेगा lambda is equal to H by M V. तो ये है lambda is equal to H by M V. Next question लेते हैं। क्वेश्चन है कि स्रोत से ऊर्जा निम्न रूप में निकलती है, तो ऊर्जा जो एनर्जी है उसका कौन सा फॉर्म है? एटम है, फोटॉन है, इलेक्ट्रॉन है, न्यूट्रॉन है। तो ये जो फोटॉन है वो है एनर्जी का यूनिट, तो photon is right answer. Next है फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला फिल इन द ब्लैंक्स लेते हैं। धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन निक-, निकलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? The process of release of release of electrons from the surface of a metal is called electron emission. निकलने की क्रिया को हम क्या बोलते हैं? धातु सतह से इलेक्ट्रॉन निकलने की क्रिया को इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कहा जाता है, इलेक्ट्रॉन का इमिशन। तो इलेक्ट्रॉन इमिशन या इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन कहा जाता है। तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन, तो आप पूरा लिखेंगे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन, इलेक्ट्रॉन इमिशन या इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, उस न्यूनतम ऊर्जा को जो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करने के लिए आवश्यक है उसे क्या कहते हैं? तो minimum amount of energy which is necessary for electron emission is called, is called threshold energy. Right answer है थ्रेशोल्ड एनर्जी। तो उसको देहली ऊर्जा कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? देहली ऊर्जा। तो याद रखेंगे ऊर्जा की न्यूनतम मात्रा देहली ऊर्जा कहलाती है, थ्रेशोल्ड एनर्जी कहलाती है, थ्रेशोल्ड एनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी धातु को गर्म करने पर, अगर हम किसी मेटल सरफेस को गर्म करते हैं तो उससे क्या होता है? इलेक्ट्रॉन इमिशन होता है, उसे थर्मोनिक इमिशन बोलते हैं, थर्मोनिक इमिशन। हिंदी में उसे, हिंदी में उसे तापायनिक उत्सर्जन कहा जाता है, तापायनिक उत्सर्जन, याद रखेंगे। तो अगर हम क्या करते हैं, किसी धातु सतह को गर्म करते हैं, उससे इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होता है, तो उसे तापायनिक उत्सर्जन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, प्रकाश के प्रभाव से किसी धातु से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की घटना को क्या कहा जाता है? तो phenomena of emission of electron from a metal due to effect of light. अगर लाइट इमिट हुआ और उससे फोटोन इलेक्ट्रॉन, फोटोन जो है वो इमिशन हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं photo electric effect. Photo electric effect Hindi में हम कहेंगे प्रकाश विद्युत प्रभाव, तो उसको प्रकाश विद्युत प्रभाव कहा जाता है, याद रखेंगे। तो प्रकाश के प्रभाव में इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन प्रकाश विद्युत प्रभाव कहलाता है। लेनार्ड के प्रयोग में प्रकाश विद्युत धारा के अधिकतम मान को क्या कहा जाता है? The maximum value of photo electric current in Lenard experiment is called संतृप्त धारा, सैचुरेटेड करंट। संतृप्त धारा कहा जाता है, सैचुरेटेड करंट कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। लेनार्ड के प्रयोग में संग्राहक प्लेट के उस ऋणात्मक विभव को जिस पर प्रकाश विद्युत धारा जो है जीरो हो जाती। In Lenard experiment the negative potential of electrode plate at which the value of photoelectric current become zero is called stopping potential. उसको हम बोलते हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल, याद रखेंगे। निरोधी विभव कहा जाता है हिंदी में, निरोधी विभव। तो निरोधी विभव ये एक आईएमपी डेफिनेशन है, मोस्ट आईएमपी। ऐसा विभव होता है जिस पर क्या हो जाता है, जो करंट होता है, विद्युत धारा, प्रकाश विद्युत धारा, फोटो इलेक्ट्रिक करंट, उसकी वैल्यू कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है। तो याद रखेंगे जीरो जिस पर होती है उसको हम निरोधी विभव या स्टॉपिंग पोटेंशियल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश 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 वह न्यूनतम आवृत्ति है जिससे कम आवृत्ति के प्रकाश से धातु सतह से प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं होते, चाहे प्रकाश की तीव्रता कुछ भी हो। तो ऐसी न्यूनतम आवृत्ति को देहली आवृत्ति कहा जाता है और देहली आवृत्ति को इंग्लिश में हम थ्रेशोल्ड एनर्जी कहते हैं, याद रखेंगे, थ्रेशोल्ड एनर्जी। तो थ्रेशोल्ड एनर्जी वो मिनिमम अमाउंट की एनर्जी है जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, फोटॉन का इमिशन कर सकते हैं। उससे अगर अमाउंट कम है तो इलेक्ट्रॉन इमिशन नहीं होगा। नेक्स्ट है, आपतित प्रकाश की वह न्यूनतम ऊर्जा जो किसी धातु से प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन के लिए आवश्यक होती है। तो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी को हम थ्रेशोल्ड एनर्जी बोलते हैं, अभी बताया था मैंने। तो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी जिससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन होता है, मिनिमम मतलब न्यूनतम ऊर्जा की मात्रा जिससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन होता है, उसको हम देहली ऊर्जा कहते हैं। यहां पर हम राइट कर सकते हैं थ्रेशोल्ड एनर्जी। तो याद रखेंगे थ्रेशोल्ड एनर्जी के थ्रू हम मिनिमम अमाउंट होता है जिसके थ्रू हम इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कर सकते हैं। उससे कम एनर्जी होगी तो इलेक्ट्रॉन का एमिशन नहीं होगा। नेक्स्ट है, विकिरण में कण की प्रकृति और तरंग की प्रकृति दोनों होती है। जो रेडिएशन होता है वो पार्टिकल का और वेव नेचर दोनों रखता है। This nature is called dual nature. तो क्या बोलते हैं इसको? Dual nature. तो ड्वेल नेचर बोलेंगे हम। हिंदी में कहा जाता है द्वैती प्रकृति। तो अगर दो प्रकृति रखता है तो इसको ड्वेल नेचर या द्वैती प्रकृति कहा जाता है। नेक्स्ट है, प्रत्येक कण गतिशील कण से तरंग वेव रिलेटेड होती है। हर एक मूविंग पार्टिकल से एक वेव रिलेटेड होती है। उस वेव को कहा जाता है या तो मैटर वेव बोल सकते हैं, द्रव्य तरंग बोल सकते हैं, मैटर वेव बोल सकते हैं, या फिर हम उसको बोल सकते हैं de Broglie, de Broglie wave. याद रखेंगे, डी ब्रॉगली वेव कहा जा सकता है या फिर उसको क्या कहा जा सकता है, मैटर वेव, द्रव्य तरंग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, one electron volt is equal to dash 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 joule. ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, बार बार रिपीट हुआ है, आप इसे याद कर लीजिए, रट लीजिए। One electron volt is equal to what? Joule. तो आएगा one point six into ten to the power minus nineteen joule, ये होता है। नेक्स्ट, इलेक्ट्रॉन का विराम द्रव्यमान, rest mass of electron. Electron जो है उसका रेस्ट मास जीरो होता है, शून्य होता है विराम द्रव्यमान। ये भी एक आईएमपी क्वेश्चन है, रिपीट होता है बार बार। उस न्यूनतम आवृत्ति को जिसके द्वारा अभी बताया था, न्यूनतम आवृत्ति मिनिमम फ्रीक्वेंसी को हम क्या बोलेंगे? देहली आवृत्ति, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। तो देहली आवृत्ति कहा जाता है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहा जाता है। तो बार बार रिपीट हो रहा है, याद रखेंगे थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। द्रव्य तरंगों की परिकल्पना किसने की? तो द्रव्य तरंगे मेट, मैटर वेव का कंसेप्ट किसने बताया? मैटर वेव का कंसेप्ट किसने बताया? डी ब्रॉगली ने। तो याद रखेंगे डी ब्रॉगली का कंसेप्ट है, डी ब्रॉगली जो है उन्होंने ही मैटर वेव द्रव्य तरंगों का सिद्धांत दिया था। प्रकाश इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा प्रकाश की कौन सी क्वांटिटी पर डिपेंड करती है? ये जो काइनेटिक एनर्जी है बेटा, ये डिपेंड करती है फ्रीक्वेंसी पर, याद रखेंगे। तो काइनेटिक एनर्जी आवृत्ति पर निर्भर करती है, आवृत्ति पर। यही अगर आपसे पूछा जाता है कि तीव्रता किस पर निर्भर करती है, काइनेटिक एनर्जी गतिज ऊर्जा जो है आवृत्ति या फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करती है। यही आपसे पूछा जाता कि करंट किस पर निर्भर करता है, करंट या तीव्रता, सॉरी तीव्रता किस पर निर्भर करती है, तो तीव्रता जो है वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पर डिपेंड करती है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की संख्या याद रखेंगे। तो तीव्रता जो है वो संख्या पर निर्भर करती है, जबकि गतिज ऊर्जा जो है आवृत्ति पर निर्भर करती है। इलेक्ट्रॉन के विशिष्ट आवेश का मान, तो इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश ई बाय एम को कहा जाता है, और ई बाय एम की वैल्यू आप जानते हैं one point six into ten to the power minus nineteen होता है, और यहाँ nine point one into ten to the power minus thirty one होता है। सॉल्व करने पर वैल्यू आती है one point six into ten to the power eleven. आगे आएगा कुलाम बाय किलोग्राम। तो ये एक वैल्यू आपको याद रखना है। स्पेसिफिक जो चार्ज होता है वो कितना होता है, one point seven six into ten to the power eleven. Next question है, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए। Give answer one word और वन सेंटेंस। पहला क्वेश्चन लेते हैं, प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज किसने की? तो ये खोज जो है ये किसने की थी? हर्ट्ज ने की थी, याद रखेंगे, हर्ट्ज ने की थी। इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी आप जानते हैं सर जे जे थॉम्सन, आज रिपीट हो गया क्वेश्चन, जे जे थॉम्सन। विकिरण की कण प्रकृति को कौन सी फिनोमिना से हम शो कर सकते हैं? तो photo electric effect, photo electric effect के थ्रू हम क्या कर सकते हैं? Particle nature of light show कर सकते हैं। कण, हमारा जो विकिरण की कणीय प्रकृति, तो विकिरण जो है वो कण है, पार्टिकल है, ये किसके थ्रू शो किया जाता है? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, प्रकाश, प्रकाश विद्युत प्रभाव के द्वारा। तो याद रखेंगे। उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों का अधिकतम वेग, देखिए गतिज ऊर्जा बोले तो गतिज ऊर्जा होती है one by two M V square, kinetic energy one by two M V square. तो गतिज ऊर्जा बोले या वेग बोले तो ये दोनों किस पर डिपेंड करते हैं? फ्रीक्वेंसी पर। अभी बताया था मैंने, आवृत्ति पर निर्भर करते हैं।
जबकि तीव्रता जो है वो किस पर निर्भर करती है? कणों की संख्या पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या, तो ये एक्सप्लेनेशन जो है ये किसने दिया था? आइंस्टीन ने। याद रखेंगे आइंस्टीन, जो फेमस साइंटिस्ट आइंस्टीन है, उन्होंने एक्सप्लेन किया था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान अभी बताया था, one electron volt is equal to 1.6 into ten to the power minus nineteen joule. और बहुत बार ये क्वेश्चन आता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है, किसकी यूनिट है, तो किसकी इकाई होगी ये? ऊर्जा की। ऊर्जा बोले तो एनर्जी की, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, डी ब्रॉगली तरंगदैर्घ्य का सूत्र। डी ब्रॉगली वेवलेंथ का फार्मूला होता है lambda is equal to H by P, और एच को हम क्या राइट सक, एच को पी को हम क्या राइट कर सकते हैं? M into V. Next question, photon का विराम द्रव्यमान, rest mass of photon is zero, याद रखेंगे शून्य होता है। विकिरण की ऊर्जा और आवृत्ति में क्या संबंध है? विकिरण की ऊर्जा E is equal to H nu, ये तो रिलेशन है, E is equal to H nu, Planck का क्वांटम थ्योरी। न्यू आवृत्ति वाले फोटान का द्रव्यमान, तो फ्रीक्वेंसी अगर न्यू है तो उसका द्रव्यमान कितना होगा? चलिए E is equal to आपके पास होता है एच न्यू, तो ये तो एनर्जी हो गई, और आइंस्टीन साहब कहते हैं E is equal to M C square, ये दोनों को इक्वल कर दो आपको मिल जाएगा mass M C square is equal to H nu. यहां से एम की वैल्यू फाइंड करेंगे तो M is equal to H nu by C square, ये होगा मास ऑफ फोटॉन, जबकि उसकी फ्रीक्वेंसी न्यू है। नेक्स्ट, क्या विराम अवस्था में फोटॉन का अस्तित्व है? तो विराम अवस्था में अगर वो रुका हुआ है तो उसका मास जीरो हो गया, मास जीरो हो गया तो उसका कोई, कोई, कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, कोई अस्तित्व नहीं है। प्रकाश विद्युत उत्सर्जन के लिए सामान्यतः कौन सी मेटल यूज की जाती है? तो हम यूज करते हैं क्षारीय धातुएं। क्षारीय धातु किसको बोलते हैं? ग्रुप वन। ग्रुप वन में कौन आता है? लिथियम आता है, सोडियम आता है, पोटेशियम आता है, रूबिडियम आता है, सीजियम आता है। तो इन सब मेटल का यूज हम किसमें कर सकते हैं? फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन में कर सकते हैं, तो याद रखेंगे। पदार्थ का कार्यफलन का मान किस पर निर्भर करता है? तो ये तो मैटर पर डिपेंड करता है। जो कार्यफलन वर्क फंक्शन है वो मैटर पदार्थ पर डिपेंड करता है। अलग-अलग पदार्थ के लिए अलग-अलग वर्क फंक्शन होता है, कार्यफलन अलग-अलग होता है।
एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर, ये तो बता दिया, one electron volt is equal to one point six into ten to the power minus nineteen joule. और इसके बाद भी भूल जाओ तो सबसे बड़ी भूल होगी तुम्हारी। देहली आवृत्ति क्या है? तो देहली आवृत्ति थ्रेशोल्ड एनर्जी फ्रीक्वेंसी क्या है? मिनिमम फ्रीक्वेंसी, मिनिमम फ्रीक्वेंसी होती है जिसके थ्रू हम इलेक्ट्रॉन का क्या कर सकते हैं, इमिशन कर सकते हैं किसी भी मेटल से। अगर इससे कम फ्रीक्वेंसी होती है रेडिएशन की तो आप इलेक्ट्रॉन का इमिशन नहीं कर सकते। तो मिनिमम फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशन। अब ये मैच द कॉलम है, ये मैच द कॉलम केवल हिंदी में है तो हम इसको इंग्लिश में कन्वर्ट करते हुए चलेंगे। आपको बोला है इंटेंसिटी, तीव्रता, आई की बात कर रहे हैं, तो इंटेंसिटी मैंने बताया था ये किस पर डिपेंड करता है, ये फोटॉन की नंबर पर, फोटॉन के नंबर पर डिपेंड करता है। दूसरा है आवृत्ति, फोटॉन प्रकाश की आवृत्ति मतलब फोटॉन की आवृत्ति, तो लाइट की फ्रीक्वेंसी मतलब फोटॉन की फ्रीक्वेंसी, तो ये हो जाएगा फ्रीक्वेंसी। थर्ड है देहली आवृत्ति, थ्रेशोल्ड एनर्जी, तो थ्रेशोल्ड एनर्जी जो है ये फ्रीक्वेंसी पूछा तो इधर फ्रीक्वेंसी आ गया था। थ्रेशोल्ड एनर्जी की बात की और थ्रेशोल्ड एनर्जी जो है वो क्या होती है, न्यूनतम ऊर्जा होती है, मिनिमम अमाउंट होता है, तो यहाँ पर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट है वर्क फंक्शन। वर्क फंक्शन क्या होता है, तो वर्क फंक्शन भी एक, सॉरी यहाँ पर थर्ड देहली आवृत्ति दिया है, मैंने एनर्जी पढ़ लिया, सॉरी। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी बोला है, तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या है, ये आएगा इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन के लिए न्यूनतम आवृत्ति, तो यहाँ पर थर्ड हो जाएगा। और फोर्थ जो है वो होगा कार्यफलन, कार्यफलन मतलब थ्रेशोल्ड एनर्जी, और ये होगी इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन के लिए न्यूनतम आवृत्ति। और लास्ट है मैटर वेव, द्रव्य तरंग, और हर एक मूविंग पार्टिकल से रिलेटेड एक वेव होती है, उसको मैटर वेव बोलते हैं, द्रव्य तरंग बोलते हैं, मैटर वेव बोलते हैं। तो मैटर वेव जो है उसका क्या होगा, फिफ्थ मूविंग पार्टिकल। तो फिर से मैं रिपीट करता हूँ, पहला है इंटेंसिटी, इंटेंसिटी फोटॉन पर निर्भर करती है, तीव्रता कणों की संख्या पर निर्भर। प्रकाश की आवृत्ति, प्रकाश मतलब लाइट की फ्रीक्वेंसी, फोटॉन की फ्रीक्वेंसी के इक्वल होती है। देहली आवृत्ति, न्यूनतम आवृत्ति जिससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन हो सके, तो यहाँ पर आएगा minimum amount of frequency which can be responsible for electron emission. कार्यफलन, थ्रेशोल्ड एनर्जी, तो ये मिनिमम अमाउंट होता है इलेक्ट्रॉन इमिशन के लिए। और wave matter, matter wave sorry, द्रव्य तरंग जो है वो मूविंग पार्टिकल से रिलेटेड होती है। नेक्स्ट है मैच द कॉलम का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट है डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की है, तो आपको पता होना चाहिए जे जे थॉम्सन सर ने की थी। इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश ई बाय एम जो फाइंड किया था वो मिलिकॉन ने किया था।
फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की डिस्कवरी आपको पता है किसने की है या उसका एक्सप्लेनेशन किसने किया है, तो आइंस्टीन ने किया है। मैटर वेव जो है वो किससे रिलेटेड है, तो हम बोल सकते हैं कि ये डी ब्रॉगली से रिलेटेड है। क्वांटम सिद्धांत प्लांक ने दिया था। और इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी यूनिट है, तो electron volt is a unit of energy. तो इलेक्ट्रॉन की discovery J J Thomson first, E by M Millikan ने इसकी वैल्यू फाइंड की थी ई बाई एम की। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की डिस्क, अ, की एक्सप्लेनेशन आइंस्टीन ने किया था। वेव मैटर जो है, वेव मैटर किससे रिलेटेड होती है, तो वेव मैटर जो डी ब्रॉगली से रिलेटेड है। क्वांटम थ्योरी प्लांक ने दी थी, मैक्स प्लांक ने। और electron volt is a unit of energy. Next लेते, ये भी छोटी सी है, थोड़ी सी इधर उधर हो गई है। प्लांक, मैक्स प्लांक, आप देख लीजिए, मैक्स प्लांक ने इलेक्ट्रॉन तो डिस्कवर खोजा नहीं होगा। थॉमसन जी है तो थॉमसन के लिए तो इलेक्ट्रॉन है ही फेमस। डी ब्रॉगली जो है उनके लिए ये फेमस है वेव मैटर। आइंस्टीन के लिए प्रकाश विद्युत प्रभाव, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की एक्सप्लेनेशन किया था उन्होंने। और प्लांक ने फोटान की, फोटान को इमेजिंग किया था, फोटान को एक्सप्लेन किया था। तो Planck, photon, Einstein photo electric effect का एक्सप्लेनेशन। डी ब्रॉगली जो है वो रिलेटेड है मैटर वेव से, और थॉमसन जो है उन्होंने डिस्कवर किया था इलेक्ट्रॉन। तो आज का ये हमारा जो वीडियो है ये कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और आपका कोई अगर डाउट है तो बिल्कुल हमें कमेंट करें, हम उसका सॉल्यूशन लेकर हाजिर होंगे। Thank you.